नमस्कार दोस्तों, मेरे इस YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। जैसे कि दोस्तों, हमने पिछले वीडियो के अंदर खिलजी वंश के बारे में विस्तार से चर्चा की, उसका संस्थापक, उसका प्रतापी शासक अलाउद्दीन खिलजी, उसके बाद में उसके उत्तराधिकारी, इन सभी के बारे में हमने विस्तार से पढ़ा। अब हम बात करेंगे खिलजी वंश से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो बार-बार कंपटीशनों में पूछे जाते हैं। तो हम अपना मूल्यांकन करेंगे कि खिलजी वंश से जुड़े हुए कौन-कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ सकते हैं और उनको हम कैसे कर सकते हैं। तो देखते हैं खिलजी वंश से जुड़े हुए महत्वपूर्ण क्वेश्चन। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ये प्रयास कैसा लगा। आपको पाँच सेकंड का समय भी मिलेगा प्रत्येक क्वेश्चन के बाद। तो क्वेश्चन नंबर एक, खिलजी वंश का संस्थापक माना जाता है जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक शाह खिलजी, गयासुद्दीन खिलजी। बताइए उत्तर। इसका उत्तर होगा ए, जलालुद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर दो, खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ? लाल महल, लाहौर महल, किलोखरी महल, आगरा महल। इसका उत्तर होगा सी, किलोखरी महल केकबाद ने जो बनाया था। क्वेश्चन नंबर तीन, किस शासक के समय दक्षिण भारत पर प्रथम आक्रमण हुआ था सल्तनत काल में? अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक शाह खिलजी, नसरुद्दीन शाह खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। इसका उत्तर होगा डी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के समय हुआ। क्वेश्चन नंबर चार, किस शासक ने सिक्कों पर अपना उल्लेख द्वितीय सिकंदर के रूप में करवाया? अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, मुबारक शाह खिलजी, नसरू शाह खिलजी। इसका उत्तर होगा ए, अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर पांच, अलाउद्दीन खिलजी ने कौन सी इमारत का निर्माण नहीं करवाया? अलाई दरवाजा, सीरी का किला, हजार खम्मा महल, आगरा का किला। इसका उत्तर होगा डी, आगरा का किला नहीं बनवाया था अलाउद्दीन ने। क्वेश्चन नंबर छह, किस मुस्लिम शासक ने मूल्य नियंत्रण व्यवस्था लागू करवाई थी? बलबन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, इल्तुतमिश ने, जलालुद्दीन खिलजी ने। उत्तर होगा बी, अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर सात, अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि था तानसेन, मलिक मोहम्मद जायसी, अमीर खुसरो, बिहारी। इसका उत्तर होगा सी, अमीर खुसरो था अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि। क्वेश्चन नंबर आठ, दक्षिण भारत के राज्यों पर आक्रमण करने में अलाउद्दीन खिलजी का मुख्य उद्देश्य था धन की प्राप्ति, साम्राज्य विस्तार, ए बी दोनों, पद्मिनी।
इसका उत्तर होगा सी, ए और बी दोनों होगा। क्वेश्चन नंबर नौ, अलाउद्दीन खिलजी मृत्यु कब हुई? तेरह सोलह ईस्वी में, तेरह सौ चौदह ईस्वी में, तेरह सौ तीन ईस्वी में, तेरह सौ दस ईस्वी में। इसका उत्तर होगा ए, तेरह सौ सोलह ईस्वी में मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर दस, अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण विजय का कार्य किसे सौंपा था? उलुग खां को, खिजर खां को, मलिक काफूर को, गाजी मलिक को। इसका उत्तर होगा सी, मलिक काफूर को सौंपा था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अलाउद्दीन खिलजी निम्न विजयों को सही तिथि क्रम में बताइए। रणथंभौर, गुजरात, देवगिरी, चित्तौड़। इसमें हम देख सकते हैं ए ऑप्शन में ए दो चार तीन होगा, बी में दो एक चार तीन होगा, दो तीन चार एक, एक दो तीन चार होगा। सही उत्तर बताइए क्रम से। इसका सही उत्तर होगा बी दो एक चार तीन। क्वेश्चन नंबर बारह, सल्तनत काल का पहला शासक जिसने सैनिकों को नगद वेतन दिया? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, मुबारक शाह खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी। इसका उत्तर होगा डी, अलाउद्दीन खिलजी ने नगद वेतन दिया सैनिकों को। क्वेश्चन नंबर तेरह, अलाउद्दीन खिलजी ने भू राजस्व सुधार के लिए राजस्व की दर की एक बटा दो, तीन, दो बटा तीन, एक बटा चार, एक बटा छह। इसका सही उत्तर होगा ए, एक बटा दो, पचास प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर चौदह, अलाउद्दीन खिलजी ने कितने वर्ष शासन किया? बीस वर्ष, पंद्रह वर्ष, अठारह वर्ष, दस वर्ष। इसका सही उत्तर होगा ए, बीस वर्ष शासन किया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पहली बार भारत में घोड़े दागने प्रथा और उलिया प्रथा की शुरुआत किस शासक ने की? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, मुबारक शाह खिलजी ने। इसमें सही उत्तर बताना है आपको कौन सा होगा जिसने दागने घोड़े दागनी प्रथा और हुलिया प्रथा की शुरुआत की थी दिल्ली सल्तनत काल में। इसका सही उत्तर होगा बी, अलाउद्दीन खिलजी। इसी के साथ दोस्तों धन्यवाद।